Hello Friends, स्वागत है आपका No Error English Classes में मैं देरंद्र जोशी, आज आपके लिए जबरदस्थ खुशकवरी लाने ला लेकर आया हूँ आज और खुशकवरी ये है दोस्तों कि XSC CHSL ने 2019 के लिए नौटिफिकेशन जारी कर दिया है अब इस नौटिफिकेशन में क्या-क्या चीज़े हैं उनी के बारे में हम जानते कि क्या-क्या ये नौटिफिकेशन लेकर आया है हम लोगों के लिए आप देखें दोस्तों यहाँ पर अगर CHSL SSC 2019 के नौटिफिकेशन की बात करें तो ये नौटिफिकेशन जारी हुआ है दोस्तों 5 मार्च 2019 को अगर पोस्ट की अगर मैं बात करूँ तो LDC की पोस्ट है यहाँ पर Junior Secretariat की पोस्ट है इसके लाबा Postal Assistant और Sorting Assistant के लिए और साथ ही साथ Data Entry Operator के लिए निकाली गई है अब देखें दोस्तों यहाँ पर एक्जाम जो स्टार्ट होगा उसका schedule क्या है क्या dates है उनके बारे में चर्चा करते है Online Application जो form भरने की date है वो है दोस्तों यहाँ पर 5 मार्च 2019 से शुरू जाएगी और Last Date जो है Online Registration की वो 5 April 2019 है टेर 1st के Admit Card आप June 2019 में प्राप्त कर सकते है और टेर 1st का जो exam है वो 1st July से लेकर 26 दुलाई तक चलेगा अब देखें टेर 2nd के जो Admit Card है वो आपको September में प्राप्त हो जाएंगे और टेर 2nd के जो exam है उसकी बात करें तो वो 29th of September को होगा अब आगे चर्चा करते हैं कि आगे और क्या-क्या चीज इस Notification ने हमें दी है अब बात करते हैं दोस्तो SSC CHSL Application Fee की तो Required जो Application Fee है वो मात्र यहां पर हमारे सामने केवल 100 रुपी है exemption भी किया गया है different different categories को जैसे female, SCST, Physically Handicapped और ex-Servicemen को अर्थात इन लोगों को fee देने की आपशकता नहीं है अब देखें जो यह 100 रुपी जो fee है वो SBI Bank में जाके हम चालान जेनरेट करवा सकते हैं या फिर जो SBI Net Banking का उपयोग करते हैं वो भी वहां से भी चालान जेनरेट करवा कर fee अपनी जमा हो सकती है करवा सकते हैं vacancies की अगर संख्या की बात करें तो vacancies की संख्या अभी तक clear नहीं हो पाई है लेकिन हमें 2017-18 की जो exam के हिसाब से हमें एक थोड़ा सा idea ले सकते हैं क्योंकि 2017-18 के अनुसार 5134 जो vacancies थी वो fill होनी थी ठीक है अब बात कर रहे हैं हम आगे और इसने क्या दिया है अब बात कर रहे हैं यहां पर SSC, CHSL के slavus के बारे में अगर मैं यहां पर slavus की बात करूँ 2019 के लिए तो जैसा की मैंने बताया कि तीन different levels में होता है exam अगर tear first की बात करें तो वहां पर general intelligence के 25 question, 50 marks के general evidence के भी पचीस question, 50 marks के quantitative aptitude के 25 question, 50 marks के और English language के लिए 25 question, 50 marks कोंगे यह tear first exam है जो की चार sections में होगा और इसका total duration है वो 60 minute होगा अब देखें दोस्तों यहां पर time reduce किया गया है 2017-2018 तक जो timing थी वो थी 75 minutes अब की बार केवल 60 minute time किया गया है इस चीज का ध्यान रखें अब देखें आगे इसमें और क्या-क्या चीज हमें given है आगे की चर्चा करते हैं इस notification के बारे में तो यहां देखें कि यहां पर जो मैंने बताया है कि तीन tear में इसका exam होगा अगर tear first की बात करूँ तो objective multiple choice जो exam होगा उसका जो mode है वो online mode है tear second का जो exam है वो descriptive paper है हिंदी या English में और उसके लिए pen and paper mode है अगर बात करें tear third की तो skill test या computer proficiency का जो test होगा wherever applicable जहां भी applicable है अब SSE CHSL की preparation करने से पहले हमें एक चीज का ध्यान रखना है कि जो exam pattern में और syllabus में changes की गए है वो किस प्रकार है वो देखें SSE CHSL 2019 के tear first जो exam होगा वो online mode ही होगा ठीक है और introduction होगा जो descriptive paper का वो 100 marks का होगा और उसके जो timing होगा दोस्तो 60 minutes होगा और pen and paper mode है दोस्तो ये अब time limit में reduction किया गया है tear first के लिए जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि पहले पहले जो थे वो 75 minutes दिये जाते थे और आप केवल 60 minutes दिये जाएंगे tear third की अगर बात करें तो वो same ही रहेगा जैसे पहले हुआ करते था और यहाँ पर कोई भी sectional cut off नहीं है तो देखें दोस्तों बहुत ही अच्छा आप लोगों के लिए मौका है SSE CHSL का आप form fill करें आपके पास पूरा महिना है और उसकी preparation आज से ही शुरू कर दें और preparation में सबसे ज़्यादा जो एहम role रहता है जो मुखे role है इंग्लिश में बच्चों को सबसे ज़्यादे दिक्कत होती है और अगर आपको किसी भी प्रकार की इंग्लिश में कोई दिक्कत है और classes अगर लेना चाते है तो no error English classes join आप कर सकते है जहाँ पर मेरे ही अंदर में आप रहकर guidance प्राप्त करेंगे इंग्लिश की और इंग्लिश की knowledge लेंगे no error English classes से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद अगर आपको वीडियो बहुत अच्छा लगाए तो दोस्तों के साथ भी शेयर करें जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचा सकें और उनको benefit भी मिल पाए धन्यवाद